आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI नवनिर्मित संसद भवन कल 28 मई को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। ये भवन वास्तुकला का उत्कृष्ट उदाहरण है तथा राष्ट्र की प्रगति का गौरवशाली प्रतीक है। इसकी आंतरिक साज सज्जा देश की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को दर्शाती है। अत्याधुनिक तकनीक वाले इस भवन में संसद सदस्यों को निर्बाध कनेक्टिविटी मिलेगी और उनकी कार्यकुशलता में वृद्धि होगी। लगभग पैंसठ हजार वर्ग मीटर वाला ये परिसर क्षेत्रीय कला, शिल्प और सांस्कृतिक धरोहर की समेकित अभिव्यक्ति है, जिसमें आधुनिक भारत की विविधता और गतिशीलता की झलक समाहित है। नए संसद भवन में लोकसभा में सदस्यों के बैठने की क्षमता बढ़ाकर आठ सौ अट्ठासी कर दी गई है। इसकी आंतरिक कलात्मकता राष्ट्रीय पक्षी मोर से प्रेरित है और ये कक्ष शासन और सम्मान की भावना को परिलक्षित करता है। राज्यसभा कक्ष में तीन सौ चौरासी सदस्यों के बैठने की व्यवस्था है। समिति कक्षों में व्यवस्थित चर्चा और विचार विमर्श के लिए उन्नत तकनीक का उपयोग किया गया है। ज्ञानार्जन के लिए नए संसद भवन में विशाल पुस्तकालय है, जिसका उपयोग संसद सदस्य और शोधकर्ता कर सकेंगे। पर्यावरण अनुकूल होने के कारण इस भवन को प्लेटिनियम रेटिंग दी गई है। नीति आयोग की शासीय परिषद की आठवीं बैठक अभी नईदिल्ली में चल रही है। इस बैठक में वर्ष दो तक भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाने की में टीम INDIA की भूमिका पर विचार विमर्श किया जा रहा है। नीति आयोग के अध्यक्ष के तौर पर प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस बैठक की अध्यक्षता कर रहे हैं। बैठक में सात प्रमुख विषयों पर चर्चा हो रही है। इनमें सूक्ष्म, मध्यम और लघु उद्यमों पर बल देने, बुनियादी ढांचा और निवेश अनुपालनों की संख्या को कम करने, महिला सशक्तिकरण, स्वास्थ्य और पोषण, कौशल विकास और क्षेत्र विकास तथा सामाजिक अवसंरचना के लिए गति शक्ति के मुद्दे प्रमुख हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज शाम इस बैठक के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। बैठक में मध्य प्रदेश सहित अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल, केंद्रीय मंत्री और नीति आयोग के उपाध्यक्ष तथा सदस्यगण हिस्सा ले रहे हैं। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण एनआईए ने जबलपुर में एक वकील के कार्यालय सहित छह स्थानों पर छापेमारी की है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार दिल्ली और भोपाल से आए एएनआई के दल ने जबलपुर में बड़ी ओमती इलाके में वकील ए उस्मानी के कार्यालय में छापेमारी की। वकील के घर छापा मारने पहुँची टीम में दिल्ली और भोपाल के करीब एक दर्जन आईपीएस अधिकारी और 200 पुलिसकर्मी शामिल हैं। इसके साथ ही एनआईए ने जबलपुर के सिविल लाइन में दो बड़ी, दो बड़ी गोमती में दो और आधार ताल में भी छापामार कार्रवाई की है। एनआईए ने बड़ी ओमती में हिस्ट्री सीटर अब्दुल रज्जाक के घर के आसपास उससे जुड़े होने के शक में मकसूद कवाड़ी और अहद उल्लाह अंसारी के घर भी दबिश दी है। छापे के दौरान एनआईए ने आतंकियों को धन मुहैया कराने के मामले में कई लोगों को हिरासत में लिया है। हमारे जबलपुर संवाददाता के अनुसार दो साल पहले पुलिस ने गैंगस्टर अब्दुल रज्जाक के घर दबिश दी थी और बड़ी संख्या में अवैध हथियार जब्त किए थे। उल्लेखनीय है कि पिछले दिनों एनआईए ने प्रदेश में खंडवा, बड़वानी, सिवनी और भिंड में छापेमारी कर संदिग्ध गतिविधियों में लिप्त कुछ लोगों को गिरफ्तार किया था। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में रविवार 28 मई की सुबह 11 बजे देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की 101वीं कड़ी होगी। प्रदेश में वरिष्ठ नागरिकों की सुविधाओं, मार्गदर्शन और सहायता के लिए शासन ने हेल्प एज INDIA नामक संस्था के सहयोग से टोल फ्री नंबर एक चार पाँच छह सात जारी किया है। ये हेल्पलाइन सप्ताह के सातों दिन सुबह आठ बजे से रात आठ बजे तक काम करती है। इस पर फोन करके वरिष्ठ नागरिकों के कल्याण संबंधी योजनाओं की जानकारी प्राप्त की जा सकती है। यदि किसी वरिष्ठ जन के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है अथवा किसी को स्वास्थ्य संबंधी समस्या हो तो वे इस नंबर पर फोन करके सहयोग मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। नर्मदापुरम जिले के इटारसी रेलवे जंक्शन पर रेल प्रशासन ने टिकट चेकिंग के दौरान तीन सौ सड़सठ यात्रियों से दो लाख छियालीस हजार रुपए जुर्माने की राशि वसूल की और शिवपुरी जिले के ग्राम काली पहाड़ी में महिला बाल विकास के अधिकारियों ने बाल विवाह को रुकवाया और नाबालिग के परिजनों को 18 वर्ष की आयु पूर्ण हो जाने पर ही विवाह करने की समझाइश दी। आज इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।